हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों बड़ी खुशखबरी आपके लिए लेके आए हैं। जी हाँ दोस्तों, Assam Rifles में ट्रेडमैन के पदों पर भर्ती आई है, जिसमें बम्पर पद हैं, लगभग 1400 प्लस वैकेंसियां हैं। क्या इनकी एज क्राइटेरिया है, क्या क्वालिफिकेशन है, क्या Selection Process रहेगा, फुल डिटेल इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और किसी प्रकार की latest news update, result, notification, PDF को पाने के लिए हमें टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आइए जान लेते हैं Assam Rifles New Vacancy 2022 के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले बात करें कि टोटल पद कितने हैं, तो यहाँ पे दोस्तों टोटल वैकेंसियां 1484 हैं, जिसमें 1380 पद यहाँ पे ट्रेडमैन के हैं तथा 104 पद यहाँ पे स्पोर्ट्स कोटा के हैं। तो कुल मिलाकर यहाँ पे जो वैकेंसियां बनती हैं दोस्तों 1484 बनती हैं। बात आती है कि नोटिफिकेशन कब तक आने वाला है, तो दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन है आपको 30 अप्रैल के आसपास देखने को मिलेगा और पूरे मई के महीने में आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाएंगे। 30 अप्रैल को नोटिफिकेशन आपका ये आ जाएगा। 1484 पद है, बम्पर वैकेंसी है दोस्तों, ट्रेडमैन की दोबारा ये वैकेंसी आ रही है Assam Rifles में, मौका है, चौक मत जाना। फुल डिटेल यहाँ पे हम बताने वाले हैं, तो इसलिए वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए। बात करते हैं दोस्तों ये जो 1380 पद हैं ये किन किन पदों पर है और उनके लिए कितनी वैकेंसियां आवंटित की गई हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ट्रेड पोस्ट और टोटल पोस्ट मैंने लिखी हुई है, तो कुल पद तो आप सभी जानते हैं 1380 हैं। सबसे पहली ट्रेड है ब्रिज एंड रोड, यानी जैसे बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन होता है वैसे ही ब्रिज और रोड का कंस्ट्रक्शन का काम, उनको मेंटेन करने का काम अलग से ट्रेड करती है, तो उसको नाम रख दिया गया ब्रिज और रोड। तो इनकी जो वैकेंसी है ये 17 है और ये दोस्तों मेल और फीमेल दोनों के लिए है। मैं यहाँ पे साथ ही साथ हर पोस्ट के लिए Eligibility और एज क्राइटेरिया आपको बताते हुए चलूंगा। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं ब्रिज और रोड की, मेल फीमेल दोनों के लिए है। इस, इस पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास 10वीं प्लस आपके पास सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा होना चाहिए, यानी सिविल की ट्रेड में आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए या ब्रिज और रोड की ट्रेड में आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए दोस्तों, आईटीआई डिप्लोमा 2 साल का, ठीक है। टोटल पद यहाँ पे 17 है। एज क्राइटेरिया की बात करें तो अगर ब्रिज और रोड के लिए देखें तो यहाँ पे 18 से 23 साल आपकी जनरल कैटेगरी की उम्र होनी चाहिए। ओबीसी एससी एसटी को 3 और 5 7 साल की जो छूट मिलती है वो मिलेगी। हम यहाँ पे जनरल कैटेगरी की बात करेंगे। नंबर 2 पे पद है दोस्तों क्लर्क। क्लर्क पद के लिए मेल और फीमेल दोनों ही एलिजिबल हैं, लेकिन अगर आप इस पद, इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके लिए 12th पास होना और साथ में आपको टाइपिंग आना जरूरी है। टाइपिंग इंग्लिश में 35 वर्ड पर मिनट और हिंदी में 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड आपकी होनी चाहिए। टोटल पद यहाँ पे 287 हैं, बम्पर पद हैं, सबसे ज्यादा यही आपके लिए एलिज-, मतलब बढ़िया पोस्ट रह सकती है। एज क्राइटेरिया की बात करें तो 18 से 25 साल जनरल कैटेगरी। एज कब से काउंट होगी वो भी हम आपको बताएंगे।
नंबर तीन पे पद है दोस्तों रिलीजियस टीचर, जिसको हम धर्म शिक्षक कहते हैं। तो धर्म शिक्षक के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास ग्रेजुएट डिग्री होना जरूरी है। इसके अलावा यहाँ पे टोटल पोस्ट नो ही है, 18 से 25 साल यहाँ पे आपकी उम्र होनी चाहिए। धर्म टीचर का मतलब होता है कि जैसे बुद्धिस्ट होते हैं, क्रिश्चियन होते हैं, अलग अलग पोस्ट के अलग अलग धर्म के अलग अलग टीचर होते हैं, ठीक है, धर्म गुरु जिनको कहा जाता है, उनके लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इनके लिए विशेष Eligibility भी मांगी गई है, जो आपको डिटेल नोटिफिकेशन में देखने को मिलेगी। दोस्तों बात करते हैं रेडियो ऑपरेटर या लाइनमैन की, तो इनके टोटल पद सबसे ज्यादा इस स्टेट में सबसे ज्यादा पद है सात सौ उनतीस। इसके लिए एलिजिबल जो Eligibility है वो है टेंथ प्लस आईटीआई, या तो अगर आप दसवीं पास है तो रेडियो ऑपरेटर में आपके पास आईटीआई डिप्लोमा होना चाहिए। अगर आपके पास आईटीआई डिप्लोमा नहीं है तो आपने फिर ट्वेल्थ यानी बारहवीं आपको नॉन मेडिकल से आपने की हुई होनी चाहिए। दोनों में से एक Eligibility आपके पास होनी चाहिए। दसवीं है तो आपके पास आईटीआई होना चाहिए, अगर आपने दसवीं साथ आईटीआई नहीं है तो ट्वेल्थ आपका नॉन मेडिकल से होना जरूरी है। 18 से 25 साल यहाँ पे एज लिमिट रहेगी दोस्तों। इसके बाद है दोस्तों रेडियो मैकेनिक, बेहतर पद है, Eligibility सेम है, टेंथ या आईटीआई या फिर ट्वेल्थ आपकी नॉन मेडिकल से पास होनी चाहिए। इसके बाद आता है दोस्तों आर्मर, तो आर्मर के टोटल पोस्ट 48 हैं, दसवीं पास। हाँ जी, अगर आप केवल दसवीं पास हैं तो आपके लिए चार पद हैं जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। आर्मर, लेबोरेटरी असिस्टेंट जिसको हम लैब असिस्टेंट भी कहते हैं, आया, जैसे आया होता है ना, जैसे नर्सिंग स्टाफ में होता है, जैसे भाई बच्चों को इधर उधर लेके जाना, दवाई पकड़ाने वाला आया जिसको कहा जाता है, तो उसके लिए पंद्रह पद है, ओनली फॉर फीमेल, ठीक है। और वाशरमैन के पदों पर अस्सी वैकेंसियां यहां पे निकली हुई है, इसके लिए भी टेंथ पास होना जरूरी है। तो अगर आप केवल दसवीं पास हैं तो अप्लाई कर सकते हैं आप आर्मर, लैब असिस्टेंट, आया और वाशरमैन के लिए। दसवीं में आपके पास ब्रिज और रोड में डिप्लोमा है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास टेंथ में आईटीआई है रेडियो ऑपरेटर, तो आप रेडियो ऑपरेटर से अप्लाई कर सकते हैं, या आपने ट्वेल्थ में नॉन मेडिकल होना जरूरी है। और अगर आप ट्वेल्थ ही पास हैं लेकिन आपको टाइपिंग आती है तो आप क्लर्क पद के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें दो सौ सतासी यहां पे पद हैं। तो कुल मिलाकर ये ट्रेडमैन के पद हैं तेरह सौ अस्सी पद हैं। एक सौ चार पद ये स्पोर्ट्स कोटा के तहत है, जो कि अलग Eligibility के तहत आते हैं। टोटल कुल मिलाकर चौदह सौ चौरासी यहां पे पदों पर वैकेंसियां निकली हुई दोस्तों। बात करते हैं दोस्तों एज क्राइटेरिया, ये जो एज लिमिट है कब से काउंट होगी, तो ये दोस्तों आपकी एक एक दो हजार बाईस को काउंट होगी। एक जनवरी दो हजार बाईस को आपकी एज है वो अलग-अलग पदों के लिए अलग-अलग क्राइटेरिया के तहत काउंट होगी दोस्तों।
बात करते हैं दोस्तों Selection Process. तो दोस्तों Selection Process में बहुत सारे बच्चों को डाउट रहता है कि पहले रिटन एग्जाम होगा या पहले फिजिकल होगा। तो इस पोस्ट के लिए पहले आपका पीएसटी और पीएमटी यानी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, ठीक है। पीईटी इसको कहते हैं दोस्तों, या फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट भी आप इसको कह सकते हैं। यानी पहले आपका फिजिकल होगा, और फिजिकल कब तक होने की संभावना है दोस्तों? सितंबर के मंथ में आपकी फिजिकल होने की संभावना है। इसलिए अपने आप को फिजिकली और मेंटली दोनों ही तौर पर तैयार रखें, ठीक है, अगर आप इस पद के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। जो बच्चे फिजिकल में पास होंगे उनका रिटन टेस्ट होगा, साथ ही स्किल टेस्ट भी लिया जाएगा। अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग स्किल टेस्ट का मतलब जैसे आपने क्लर्क के लिए अप्लाई किया है तो रिटर्न आएगा, रिटर्न का रिजल्ट आएगा, उसमें जो बच्चे पास होंगे उनको टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा दोस्तों। इसी प्रकार अलग अलग पदों के लिए आपकी जैसे वाशरमैन है तो वाशरमैन का ट्रेड टेस्ट होगा, हर पद के लिए ट्रेड टेस्ट भी आपका लिया जाएगा। उसके बाद आपका डिटेल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल लिया जाएगा और फाइनल लिस्ट नंबर चार पर लगेगी, ठीक है। पहले आपको फिजिकल पास करना पड़ेगा, फिर रिटर्न पास करना पड़ेगा, फिर टाइपिंग या स्किल टेस्ट पास करनी पड़ेगी, फिर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से गुजरना पड़ेगा, उसी के साथ मेडिकल आपका लिया जाएगा और फिर फाइनल लिस्ट आपकी यहां पे लगाई जाएगी। पीईटी पीएसटी में क्या क्वालिफिकेशन है, क्या क्या आप इसमें प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा, रिटन एग्जाम कितने नंबर का होगा, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, ये सारी चीजें हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे जब डिटेल नोटिफिकेशन ऑफिशियली आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो अभी के लिए आपके लिए बड़ी खुशखबरी है, चौदह सौ चौरासी पदों पर बम्पर वैकेंसी आपका इंतजार कर रही है। तैयार रहिए, अपने डॉक्यूमेंट्स को तैयार करवा लीजिए अप्लाई करने के लिए। और इसी प्रकार के अपडेट को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और किसी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज अपडेट को पाने के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें। धन्यवाद।